तुछा दोस्तो मैं अश्विव बर्मा वशन गया लेदें अगाटमेंट क्रेट्फरम पे आप सभी का स्वाइब करता हूं और अश्वा करता हूं कि आप सभी स्वास्ता होंगे और अपने लाइब को अच्छे से एंज्वाइब कर रहे होंगे आज से मैं स्वाइब करने जा रहा हूं जिसका फर्स चैप्टर है दा सॉलिट स्टेट अब आपको पता है कि बैटर की तीन सेट होती है क्यों सी सोलिड लिक्विड और गैस इसे लिक्विड और गैस तो आप रेना प्लोसम में स्टड़ी कर चुके है अब यह दों तो आप स्टड़ी कर चुके है इस यारा में आदेखेंगे की में रहें हमारी तो ठीक है अब जैसा कि आपको पता है कि सोलिड क्या होती है जिनके पास है डार शेतिशेप और ऑर डेफिनिट वोल्यम होती है ठीक है और लिक्विड गैस आपने वीड़ा जिसके पास अमाइज़ द होती है मनलब they tend to flow जबकि क्या रहते हैं कि वे रिजिट रहते हैं उनमें नहीं होती है उनकी अपने कि इसके अलावा हम देखेंगे कि अंदर कुछ इंप्योटी रहती है तो उससे उनकी प्रॉपटेश पर क्या डिफ्रेंट बढ़ता है यह साथ इस पर पढ़ेंगे आप देखते हैं अपने चैटर स्टार्ट पर देखते हैं अब एक बात रहती है कि हमारे जो जो सबस्टां यह सबस्टांस की स्टेबल सेट है किसी बी सबस्टांस की सोसे करेंगी तो वां दो बात्तव डिवेंट करती है पहली एक तो इंटर कि इसके बीच में वहते हैं वह स्ट्रोंग है जिसके वजय से इसके पर्टिकल से स्पेस होता है वह बिल्कुल कम होता है जिसके विजैसे इनको एक definite shape लिए है जैसे एक solid का कोई टोड़ा ले लूँ और इसके particles को represent करूं तो यह बिल्कुल pass-pass होती है यह pass-pass क्यों है क्योंकि इसके intermortical forces है और बहुत ज़दा strong है इसके particles लिए है और इनके between the interstate space है वह भी बिल्कुल negligible है क्लियर अब दूसरा पार्ट दूसरा जो वेक्टर होता है वह क्या था thermal energy thermal energy क्या क्या होता है कि the energy which possessed by substance due to its temperature क्या होगी the energy which possessed by substance due to its temperature is known as thermal energy ठीक है अब इस energy क्या क्या होता है यह जो energy है particles को अब particles क्या है जब particles के बाद energy है तो 10 to move मलब एक दूसरा प्रेट होंगे तो आप बिल्कुल excited है आप अनर्जी बहे होंगे तो आप कुछ ना कुछ आप एक जहां बैठेंगे नहीं आप कुछ ना कुछ का आप करने का मुन करेगा प्रेट होंगे तो आप क्या है जो इंटर्मोलक्तिर फोर्ची से बहुत जादा है जिसकी वज़ा से वह क्या है रिजिग है और इटेफिनेट शेप मिली हुई है तो इसकी विज़ाए से जो सबस्टांस है इसकी विज़ाए से हमारे पास जो सबस्टांस है जो जो चीज़े देखते हैं वह क्या है अब देखते हैं दा जनल प्रक्रिस्टिक्स ऑफ सोरेड जनल प्रक्रिस्टिक्स ऑफ सोरेड अब सोरेड की जनल प्रक्रिक्स्टिक्स क्या है जनल प्रक्रिक्स्टिक्स ऑफ सोरेड पहला तो यहीं है में दोस्त की डैफिनेट शेप और डैफिनेट वोल्यूम कि डैफिनेट शेप एंड डैफिनेट वोल्यूम ठीक है दूसरा रिजीड है कि तीसरा इनकंप्रेसिवल है लिक डाष की तरव कंप्रास रहते हैं कि डैफिनेट वह में जैसे लिकुल डैफिनेटर आनखिज है क्या होता है क्या होती है वह ज्यादा होती है्ए करते हैं जो सुलृब पार्टिकल्स है पार्टिकल्स है वो क्या है नो फिक्स है दे दुट टेंट नो तो वह क्या करते है वह अपने को जिशन पर असलेट कर सकते हैं ठीक है राइड तो दर को श्रुक्र में पार्टिकल्स शोली केस्वें एक और सी लेट at their mean position ठीक है मैं बाई और फिर्ट क्या हो देगा intermolcular forces are strong intermolcular forces are strong ठीक है जिसके वीजिसे क्या रहता है जो intermolcular distance होता है particles के बीच का दो particles के बीच का intermolcular distance होता है वो बिल्कु small होता है intermolcular distance is small ठीक है यह जिल्ण प्रेक्टिक्स सा solid की definite shape definite volume rigid है incompressible है constant particles क्या है अपने एक mean position पर उस्टेट कर सकते है और intermolcular forces है वो strong है जिसकी जैसे क्या है intermolcular distance है वो क्या है small है ठीक है अब देखते है जो solids है वो कितनी तरेटी है हमारे बार जनली solid दो form में है crystalline या amorphous ठीक है crystalline या amorphous अब जो जैसे की solid के जो constant particles है उनकी arrangement के coding हमने crystalline और amorphous पर divide कर रख़ा है अब crystalline और amorphous के जो difference है उसके साथ साथ crystalline amorphous को explain रहता हूँ crystalline solid कोन से होंगे और amorphous कोन से होंगे ठीक है यह रख कर दें अब इनके difference से की मैं आपको समझा दें आपकी तो solids है solid अबार का जनली दो तरह रही है crystalline ठीक है crystalline and amorphous ठीक है दो तरह रही है crystalline और amorphous ठीक है इनको difference से साथ ही मैं इनको explain करता हूँ ठीक है अब इनका पहला difference देख लेते हैं पहला है configuration configuration और arrangement of particles अब इसमें क्या है जो crystalline होते है ठीक है उनका एक fixed pattern होता है मतलब उनका pattern इतना fix होता है कि आपने suppose कि सब्सक्राइब किसी हिस्से में अगर आपने कोई pattern observe किया तो आप definitely कह सकते हैं कि उसके दूसरे पार्ट में वह सेंट होगा ठीक है अगर चिए सबस्तान होता है अगर यहां पर कोई pattern है सब्सक्राइब यह पर यह पर चार डॉट्स है सब्सक्राइब यह pattern है चार डॉट्स है तो दूसरे पार्ट में बहुत है कि इसी फॉर्म में होगा यह क्या है कि लोंग रेंज लॉडर जिसमें क्या हुआ जो कॉंसेट बार्टिकल्स हैं वह एक फिक्स पैटरन अब्सेट्र करते हैं मतलब जो पैटर एक डिस्टेंस में मालेज़ है यहां पर पर बॉई एक फिक्स पैटरन है और वही सेंट कुछ दिस्टेंस के पात वही पैटरन जटकी अमोर्फोस जेस में क्या होगा जो उनके पास शोट रेंज ओडर होगा मतलब जो सिक नंसे पार्टिकल्स है उनका कोई फिक्स पैटर नहीं होगा ठीक है तो अमोर्फोस में क्या हो जाएगा शोट रेंज ओडर शोट रेंज ओडर मतलब नौ फिक्स पैटर्न ऑफ कंस्ट्रेट पार्टिकल्स ठीक है इसके अलावा दूसरा पॉइंट देखते हैं एक तो कन्फरिगेशन होग दिया दूसरा रप कर दें दूसरा मैंटिंग पॉइंट और दूसरा देखते हैं मैंटिं अलब कि शुद्रेटर केस में जो पार्टिकल्स हैँ उनका कि कोई रेंज यह होता है डिसकी वचेको रेंज होता है मतलब उनके कोई fixed melting point नहीं होता है मतलब range of temperature है इसकी जैसे हम कहा सकते हैं कि जो crystalline storage है उनके पास definite heat of fusion heat of fusion को मेरे भाई ये same बात है कि amount of heat required for a substance at this melting point मतलब melting point में heat required होती है वही क्या होती है heat of fusion तो हम crystalline case में कहा सकते हैं कि crystalline solids के पास definite heat of fusion है जबकि amorphous के पास no definite heat of fusion तो जो पताया उसके बताता हूं कि crystalline solids में क्या होगा sharp melting point और यहां पे क्या होगा प्रेवाई range of melting point तो इसके पास क्या होगा definite heat of fusion definite heat of fusion ठीक है और यहां पे क्या होगा do not have do not have definite heat of fusion ठीक है ठीक है ठीक है मेरे बाई अब तिसरा बार्ण देखते हैं isotropism और anisotropism isotropism isotropism and anisotropism अब यह क्या है आप इसको देखते हैं कि crystalline solids में क्या होता है कि जो कुछ property जैसे travel expansion refractive index electric conductivity एक क्रिस्टल के अंदर ही different direction में different different होती है अब जब यह प्रपरइटी डिफेंट डिरेक्शन में different होती है इस नेचल क्या गयरते हैं isotropism और जब यह प्रपरइटी डिफेंट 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 सेम होंगी तो उस प्रपरइटे क्या बोलेंगे हम isotropism क्लियर है जैसे मैं की सब्सक्चाइब के में जो इस डिर्सपेंट से इस एक सब्सक्राइब करेंगे तो रही है और लाइगी सब्सक्राइब मनलब 지금은 दिसे ग्याया और धिख परपारिटी इस अगर परफार्टी कर अविश्कॉ emphasizes में मनलब इस रोगा यहां भी होगी और यहां भी है कि आश क्या चक्ना होंगे है उस्कुल की ही लारा फ़िखेंड की नेचर अगर रहे किस लांगे एन इसाट्रोपिक और अमोपोस क्या होगे आई सट्रोपिक अब नेच्स पाइट देखते हैं अब अब नेच्स पाइट देखते हैं मैं अगर हम सोलेट को किसी शार्टिंग इस टूल से कट करते हैं सब्सक्राइब करते हैं तो क्या होगा कि जो क्रिष्टलाइब होंगे वे उन कट करने के पाद एक स्मूद सर्फिस देगा और जबकि अमोर्फोस में क्या होगा वो एक रफ सर्फिस देगा क्या होगा जब उसे चाहार कट करेंगे तो कि एप एकिस बना दे मैंने इसको कि करने के बाद सबस्कु सर्फिस होगी यहां पर वही वह समूथ होगी वह रफ how you can also see मैं कहसे है कि कटिंग हन ओन कि इसका चलिए इसे कटिंग और शार्प एज टूल तो इस क्रिश्टानिकेस में क्या होगा मेरे भाई की जो कटिंग के पास क्या होगी स्मूथ सर्फेस ठीक है और यहां पर क्या होगी अग्यार्फ सर्फेस श्लाइच जो शोल्डिस होते हैं वे क्या होते हैं त्ली एक परेटी होते हैं यह से है सूदो व्लिड व्लिड सूपर कूल लिक्वेट है सूदो सोलिड या सूपर लिक्वेट एक शेक्वा यह आपको कि आपने अगर किसकंद एंजें देखी होगी जो उनके पार की जो मिर्स होते हैं वह क्या होते हैं कि उनको देखिये का ध्यांज होगा इंब फ्रोटें उगा इस अधियाथ चील ग्लास इस एक्जांपल मं आपको बताने वाला था कि अमोर्फोस के एक्जांपल क्या होते हैं ग्लास याँ रवर्ट प्लास्की ठीक है फोलीमर्स जिसक एक्जांपल है अमोर्फोस तोडिक ॹाप अचे था अब लृट्पकाट ते लोगर पार्ट क्या होगा और अपर पार्ट क्या होगा थीन होगा यह क्यों है तो कि जो इसके पार्टिकल्स में में जो विसकस जो मुफ़स अबस्ताइब से होगे थीक और यह जाएगा थीन इसमें जैसे हम जो अमोर्फोस हैं उनकों सुपरकूल लिक्विट्स या सुड़ोस बोलते हैं क्लियर है ठीक है और देखते हैं इसमें और रिजांबल क्या उसका और डिफ्रेंस और क्या सकता है कि इसमें अमोर्फोस का मालब जो विपते हमारे आरी डिरेकम के वील्फ महते हैं अभी जो ओक्राइब्स सम और खेंड होते हैं ते अर्व अधो अगते दिखेंगे क्या हो जाएगा वह क्यों होगा मेरे वाइं क्योंकि ग्लास की आपकल अमोर्फो सॉरिड का ऑवर था एसंदी के जो इनका पैटरंग है सब्सक्राइब करना जाता है जिसके गलास का वह क्या होता हूं कि जो हमारी विंडो होती है घर के भार की तरफ मतलब भार की सब्सक्राइब जिसके जाता है इसके लाब क्या होगा कि जो धूब पर्डी पर नगाता है तो क्या होगा तो क्या होगा गरम होंगे रात और थन्दे होंगे जिसके विजह से भी तौइब और धूरब गरमी की वजय से लगातार वो क्या हो जागा एक फिक्स पैटिकर में मतलब अमोर्फॉस उल्ड किसम क्लाइड में इसकी उजा अब अब देखते हैं क्लासिफिकेशन ओफ किस्वाइड इत्लाइड इत्लाइड आप जो तदॉछ किस्वाइड है है अब कि अपकरने। क्लासिफिकेशन ओफ क्रिच्स्लाइब सॉलिड अब क्लासिफिकेशन ओफ किस्टानीज़ वे करेंगे कि एक तूब जैसे आपको कुद्ध कोई भी सोलिड हो तो उसके पार्टिकल इस एक कोटिए कि वार्टिकल्स क्या है उसके वियाब पर हमने कर्स्वर्ण सुड़्ज को चार वालू डिवाइट कर रखा है और वालब क्लासिफिकेशन ओफ एटर विश्टलाइब सोलीड किस्टलाइन सोलीड ठीक है अब इसको डिवाइड इस बेस्ट पर क्या है इस बेस्ट मैंने क्रस्टलाइन सोलीड को चार बागन डिवाइड कर रहा है पहरा है आइनिक दुसरा है मुलिक्लर तीसरा है मेचल ट्रीक ओ फोर्थ और कोवलेंड ठीक है अईने सोलिड मोलिक्लर सोलीड मेचलिड और कोव्लेंड रवाई चार रही है कि इसलें इसलें। तो आप जैसे की नाम पता चल रहा है कि ऐसे विस्टेट्स पार्टिकल्स क्या होंगे नाइन्स क्लियर है जिसे नाम पता चल रहा है कि आंब एक्पिकल्ष में जाएगा ज्ब चार्जायग पीछर में छाए गा यह रिद्धी थूट्सड़ १ीड्र प्रश्ट है इसका एक्जामपल एतने से एक्जामपल एक्जामपल है इसके क्षेश्ट पार्टिकर्स क्या होंगे सोडियम आइस और ग्लोरीन आइन्स क्लियर है और इनकी विच्छ पॉर्स आएगा इलेक्ट्रोस्ट्राटिक फॉर्स ठीक है अब एलेक्ट्रोस्ट्राटिक फॉर्स पीचर में जाता है जिसके व्याइस क्या है जो आयों आयों आपस में जुड़े होंगे हैं वह बैर प्रेक्ट्रों नहीं होगे तो मेरे आयंस तो फ्री नहीं है ठीक है मतलब solid form में जो NACL है वो क्या होगा बैट क्नेक्टर अब जब कर दें तो क्या है जो NACL है साल ठाइए यह पारे के घुल जाएगा घुलने के वज़े से क्या होगा इसमें एलेक्टिक्टिक्ट्स पोसिबल है ठीक है अब कह सकते है अब दूसरा देखते हैं अब मॉलेक्टिक्ट्स पार्टिकल्स होगे मेरे भाई वो मॉलेक्ट्स होगे अब मॉलेक्ट्स में कुछ भी हो सकता है एटम भी हो सकता है ठीक है और है अब इसकी बेस्पे जिसके मफ इसके इसे मफेस मोलेक्ट्स के हामें मॉलक्लस के एटम होगा वह कुलोड होगा रज़ीश्या श्जान थेक्ट 알et TP इसको अब नॉन्कॉलर मॉन्कॉलर सोलिड से क्या प्रचलेगा जैसे की नाम बता रहा है कि नॉन्कॉलर है जैसे और गैसिस और गैसिस अगर इसके के अधर देखेंगे तो क्या हो जाएगा आगर हम खें तो हैंड्रोजन और अधर्य यह यह क्या है आपने प्रेस्व क्लाजा में पढ़ा होगा कि जो नोगोग से होते हैं उनके बीच में इंद्यूस डाइपर डाइपर इंट्रक्शन होती है तिसको आप क्या सकते हैं कि लंदन फोर्स तीक है यह जो फोर्स तो होते हैं यह बहुत ही होते हैं है कि Calabar बहुत ज्पी होते हैं आपको पता है कि अब कि ज्पीको जयसे जो यह धीन सोरिश होती है ते looking के लिए इस्यों इस्धार सोली कि गाउट है और एस पर दाब है यह जायता मिदिया होते मुवह पर फ़ुश्य तो दो जैए इसमें किया ग्या हो गया इसम जैसे अदिसरा देक्टे थे हैं अच्छा इसमें क्या है कि तो यह क्या होगे गैः कि यहां गञी कि बैट्र शौने फ़ुक्ट डब कि आपको बता है कि हमें क्या चाहिए अब दूसरा देखते हैं पॉलर मॉन्फिल सोड़ेट जैसे बता रहा है कि मेरे भाई जो इससे पार्टिकल्स होंगे वो क्या होंगे पोलर होंगे वह जैसे पॉलर होने के वज़े से इनमें क्या होगा डाइपर डाइपर फोर्ट्रेक्शन होगा और लंदन फोसी ज्यादा है इसकी जैसे इसका मेल्टिंग पाइंट होगा वह इंकी कंपेंजर में ज्यादा होगा ठीक है पॉलर मॉलर केसे में क्या होगा अब डाइपर डाइपर फोर्ट्रेक्शन है वह लंदन फोसी से ज्यादा है इसके लावा यह भी क्या है बैर इलेक्टर ओफ इलेक्रिक्रिक्रिक्टिटी इनमें अब इसे दिखते हैं अब हैड्रोजन पॉल्किल सुलिट अब हैड्रोजन पॉल्किल सोडिट में क्या होगा मेरे भाई जो कॉन्सेंट पार्टिकल्स होंगे उनके बीच में है इसके लावा है बॉल्किल थे इसके लावा है जुआ है यह होगा है इसके लावा नाइट्रोजन ऑक्सीजन या फलोरीन यह उसके लिए तोने केसे में क्या होगा है और है इसकी जो इनका वैल्टिंग पॉइंट है इन दोनों सोलिड से बहुत ज़्यादा होता है और जैसे अग्जांपल लें कि आगें लें कि अग्जांपल लें अग्जांपल लें कि और देट है है अभी में जाएविसेंगत होता है अब आपको बटाएंग आइस करी आइस वाटर के लिएस एक आप स्वाइड गूति है दो है नहीं सब्सक्राइब में थे नहीं तो है नियुद्ध कई वह होता है तो प्लोग प्लपी एस आ प्रीक्ट्रॉन अब लेबल हो जाएंगे जिसके विएसे क्या होगा वह बाद इलेक्टर सेटा है तो ड्राइब आइस होगी और चोब वाटर बहुत हो बैट इनक्रीट है और यह उसको में साइजिट जिजोर करते हैं वाटर के अंदर तो गया दाएगा तो टुर अश्टीट है तो अब है जो idea होती है इनमें भी जो इतना जाएंदा नहीं होता एको इस कि या बिन को सुछम्स होते हैं L Tools अब गौन का बेलिक मैं और अब जिखते हैं anytime कि कि वोत ताइप संद्स को ब्रॉस किष्प बंगर के में मेंawan पडलिक लिए अब मेटलिक सोड़े में जैसे आपको अनाव से इपता चल रहा है कि जो मेटल्स होंगी तो मेटल आटम्स होंगी अब मेटल अटम्स है तो इन सोड़ें तर मेटल्स की सारी को पर्टी मिलेगी जैसे इनके क्या है आपको बता है कि मैटल्स के अंदर के अंदर होंगी दो जनली मैटल्स के अंदर होती है तो इस बैसे बैसे जैसे पर सिल्वर गोल्ड ठीक है वे शुड़ें जिनमें सारी प्रपर्टी स्के होंगी बैटल्स की मतलब अब लिए वेल्टिंग पाइट लिए लेक्टि सब्सक्राइब करेंगी ने थे लिए आप प्रपर्टी आप प्लस पढ़ चुके है पहले और लाज है है अगला सबस्टार्ण का पूलेट तो दिखुरноз तो छोंट कैने ड़ैसे नेम एंडिगेट कर रहा है इसके पाटिकल्स होंगे उनके एंटम्स की बीचों क्या हुआ वह बहुत ही बड़ा है इस स्रक्चर बनता है उल्जा के सोलिट नोगते हैं वह जान्स पॉलते हैं जीमिंद तरहें आपको डाइमंड डाइमंड और सिल्कोई करबाइड नाजी एक ग्जामपल है अब जैसे आपको डाइमंड में क्या होता है आपने लास्ट ने पड़ा है कि अब आपको पता है कि कि आपको पैटर में रिपीट करेंगा नहीं नहीं पता है अब यह तो बना दीजिए मेरे वाई हारु से ट्राइडल यह इस पर टॉसकर जाएगा यहां से दुवारा ट्राइडल बना दीजिए अब यहां से भी बनेगी वह दो एक फिक्स पैटरन दिखना आपको एक फिक्स पैटरन ऐसे अब जलता रहेगा यह किसका है डाइमेडर के इस वह तो यह कि यह करबन एटम इक नरि फिक्नेट sorry ने पहुत है यह कोई बने कोई है और अवी यह क्वक्द से पेयरी अ तो यह क्या होगा वेट मेसे चाँ और इसपोर पिलoooonnenयु एटी अब यह लेक्तिक्पर्लन नहीं है रुसल क्या कि णरतों इस नरस union लेक्तिक्न क्या होसे ट्रैक्स अब कोलेंट क्या होता है वह बहुत ज्ञादा स्ट्रॉंग होता है जिसके जो जो ये इंका मेलट काईट करते हैं तो यह दिछ रहा है कि थे अभी करें तो यह हो जादा नहीं पर हमारे पास एक स्पिक्टर त्रूक्टर फिक उसका एक स्पेसिफिक ने स्पिक्टर वह इसको करते हैं यह कि स्वनेशाइश में कि यह जब रहा है बैट क्या है इसके हैं यह नहीं कि है दर्फ भाई है है ग्रैफाइड कि अब ड्राइट में और ऐसे एक लेज़ बनेगा ते कहा है इसको बना रते हैं सब्सक्राइब बना ये बना दिया है । ऐसे करणाट करणाटम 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 और ख़नाटम है फ्री है वह घुलिए और लास्ट करणा अमिच्छितन प्रिया नहीं होता है यह बनेगी यह ड्राइंगुलर टिक है अब यह और और सेम वे में कि यह चलता रहेगा कि कर और कार्बन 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 यह चलता रहेगा मतलब लेयर की फवर में ग्रेफाइट सबस्क्रता है कि थे अफिर इसना ट्रॉफिक अब कि यह चोथा कार्बन यह इद यह क्या होता है और कार्बन यह मतलब अब भैष्टान होगें अब व्रेस्टन होगें घ्री आपकशा टयुक्त रहुंधा कि पता चला कि गेयद की यह इसके लावा इन शक्रेशें है िथे डिस्टेंस है यह क्या होताहां की जाती है उस से ज्यादा होता है ठीक है को पूर्ट लियंसे बहुत जादा सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब क्लियर होगा आप देखते हैं इस लाकिस और यूनिसेटर कंसेप्ट तेक्ट तुल है अब देखते हैं मेरे माई तर्टाइब क्रिस्टल लेटीस और स्पेस लैटीस तुल रहे हैं क्योंकि आप देखा कि जो कॉंसेंट पांटिकर्स हैं चैहें हो एटम्स आयन्स या और मोलड़ी हो वाँ उनका क्या है एक पेटर्न आए मोलेक्ली स्थ्थ्ष्ट्र जाम अगर थ्री देमेशनल स्थ्थ्थ्र्टेश की फ़र्म में एक ल्याटिस की लिदेता है और इसकी जैसे चुछ फिदेशनल स्थ्थ्थ्रिचर फार्टिकल्स लाइक राइक अपने आपको रिपीट करत है और पेक्टन में इस विए से यह लैटिस का फॉम रहते हैं तो कि लेटिस क्या हो मेरे भाई की क्रिश्ट लैटीज दा थ्री डिमेशनल अरेज्मेंट कि आफ पार्टिकल्स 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 लाइट अटम्स आयन्स और मोलेक्यूल्स मोलेक्यूल्स विच आर रेगलर्ली है रिपीटिंग है इसल्फ है इन स्पेस कंसीट्यूट क्रिस्टल लैटिस क्रिस्टल लैटिस ठीक है मलब जो कंसे पार्टिकल्स है वो अपने आपको 3D फॉर्म में एक डियाफ्नेट पैटरं के बाद रिपीट करते हैं वो क्या लेता है क्रिस्टल लैटिस की फॉन लेते हैं और इसकी क्रिस्टल लैटिस की ठीक्रिक्स हैं पहला कि जो यह पार्टिकल्स हैं कंसिक्ट्ट्वेंट पार्टिकल्स हैं उनको हम इक उक्वडाइक हम रिप्रेजन करते हैं ठीक है रिप्रेजन पार्टिक्र्स आप रिप्रेजन्ट्स आरे प्रेजन टीछ in the form of पॉइंट मतलब इसे अंको पॉइंट डिफिर पॉइंट करते हैं ठीक है और इच पॉइंट इस गोल लैटिस साइट और लैटिस पॉइंट इच पॉइंट इस गोल लैटिस साइट और और लेटिस पॉइंट ठीक है और तीसरी क्या मेरे भाई कि जो दो यह पॉइंट है इनको स्क्रेट लाइन से कंबाइन कर रहे हैं ठीक है तीन में रेक्टिस क्या है तो पाइंट को पाइंट कर रहे हैं इच साथ और दो पाइंट को में से जोड़ती है अब इसमें क्या रोती है अब जाल क्या रोती है रोती है तो क्रिस्क्रीमिश्व ये अब जोड़ती है यह क्यों चैण माली क्यों तरहां प्रीक्शन के जता हूं तो पुरा डिरेक्शन रिपीट कर दें तो पुरा लेटिस का फूम दे लेती है इस वागाश रिजाम्पल है जैसे ब्रिक ले लेते हैं जो हमारी गर की दिवारे हैं वह इटों से बनी हुई है अब पुरी जो दिवार है वह एक क्रिस्टल लेटिस समुझ दिजिए और जो तो कि रिआ अल्ण मुझे ौमयर का हूगा उनी नीचल किaré गा हूगा उनीचल इस दा समलेष प्सक्रा प्सक्रा लेस्टिस बिस्टिटीस बीड़ींड इन इंड एल दी irड स्टिपा उनी सवार् संध्सows prendam 현 бой उजट एंड टीडिस रिच्सन इस बिड़े पर स्टीच्ट of a lattice okay which repeated again and again in all direction okay all direction leads to form full lattice है αν कि आदे का आप यहाद रखिएगा ब्रिक वाल अ ब्रिक अ ब्रिक जो ऐसे काम कर रही है लिए अ इक क्रिस्टल करें तरही है ठीख है पता चली है अब जिए कि ना कुछ कर्टास्टिक्स होती है इसकी अपने के एज लेंद्थ होती है और एक एंडल पता है ठीक है रफ यहां आगे अब यह फिर में आपको बढ़ आते हैं ठीक है जैसे हुआ है कि अब यह को अब यह को अब यह को अब यह को अब यह देखते हैं कि इसकी जो यह लेंथ है कि अब यह क्या हो सकता है अब यह क्या है इसकी एज लेंथ है इसकी जो डिस्टेंस है है कि है अब दो इर्स की बीच के अधान गालगा वो क्या होगा इंटर के लिया एयaken का है कि यह जो और ऐसे यह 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 क्या होती है इसलेंद्च यह क्या है मिल फा पीटा और घंव क्टिक्स होगी बाई का है एब आफ ऑ सी क्या है-अonst hun और एलफा बीटा और ग्रामा ट्या है एज एंगल ठीक है अब इन एज लेंद्ध और एज एंगल के साब से हमने 7 टाइप की उनिट सल है इन एज लेंद्ध और एज एंगल की विजिशन के गोडिंग हमारे पास 7 टाइप सल है ठीक है उनको देखते हैं 1-1 और यह जो 7 है अब तो लेते हैं इसको अब है तो शिक्स परमेटर है इनके पीछ पे मारे पास सिक्स सेवन टाइप सोफ यूनिट सल है इसको एक मिलोमिक से याद करेंगे जैसे की प्रोविक पैसे याद रखिए जैसे कि लर्का है बेले वेने परेंट से दिखाए वोकि इसमें रट् है तो आप उसको यंवालिन होगे क्या वार निदों कि सीटी और माली तो सिटी ओर वा इंचेप यह हैं धाद होगेकोनल होने अई जायेगा उसकी जायेगा उसका इलाजनी योगा तो फिर वो और जायेगा ठीक है कोई लड़का है वो जैब बार-बार KG सेन्य चायता है कि आप उसे वार्णिंग देने हो कि सीटी और मारी तो उसकी जो मुंकी शेफ है वो क्या हो जायेगी है मुझा उसका इलाज नहीं होगा तो वह कहा जाएगा ट्राइक यह तो देखिए सब्सक्राइब और मारी तो स्वीटी और मारी तो उसकी मुदीशेप क्या होई ही है जागोनल अ है जका है और हैसी क्वेड़नहों हो भी तो वो इलाज करें किया जागोर मोलो क्लीनिक यह महां भी राइस नहीं हो तो वह ऊपर का क्या ओ सुआ कि तो कि इसका तॉ रेस्टन कैसे है एज और एल्फ एंगल ठीक है यह अंगल बेट्वीन एज अब सी से क्या बना क्यूबिक पी से क्या बना ट्रागॉरल ओसे ओर्थरोम्बिक यह क्या बना और और हो यह स्मझे दीए जोसकी हिं शारी खराब कर देजिको सारी खराब होगी कि लाज नहीं हुआ खराब यह भी खराब होगी और इसका एंगल होगी और वह भी क्या होगी खराब होगी व्यूद्ध नहीं होगी अब यूदि देखते हैं पहले क्या है पहले वो ठीक है तो एब चीजिए अब क्या है पहले माता जा रहा है तो एक को खराब करते हैं पहले यह फिर यह फिर दोनों को रहते हैं फिर इसको रिपीट कर दीजिए देखिए तो कर दोनाना पढ़ेगा बस यह के आपको रच्टा मानना का विए भी अना मलत तोड़ा सा यह होगा कि आप भूनेंगे ने इव दो वार कि आपको कॉर्सना वे और या तरग भी कि अब हरति है पिर तो हम ग्रेश करते हैं अब दोबार किते हुआ कि तुन कर दो दून गदाब कर दीजिए तुरसरी में दोण कर दिया पिर बैसे बीट कर दिया फिर दोनों कर दिया और प्रैक्टिन नंकर इलास तो हुआ दिए तो फिर फेली घ्राब है अब अब एलफा बीटा गामा इसको निदिगर इसको क्या है अब तीन बार रिपीट कर दिजिए ठीक है कि यह थोडह सा रंक्टा वाला फटै थे पीट कर दिया इसको कर दो अब दुम इसको राव कर दो इसको रॉर्पीट कर दो सि dramas not इक्वर इसको क्रूं है है मेरे बहुं है यहेंगल में क्या हो सब्सक्राइब करेंगे फिर खराब कर देंगे उसके बाद है उसमें आपको पता है कि दूएंगल क्या होते हैं इसका होता है और मॉनोप्रेनिक में क्या जाएगा गामा को बिटा से ब्लेस कर दीजिए ठीक है अब इससे क्या पतल रहा है कि जो पैरामेटर से एपी सी और इसके बीस पर हमारे पास सेवन टाप्स यूनिट सल है ठीक है अब देखते हैं कि आपको कि अब इसको अब इसे में वायता हूं हूं कि हमारे पास सेवन टाप्स यूनिट सल है ठीक है अब इसको रफ कर देते हैं कि अब यहीं से प्रवाजिता हूं कि हमारे पास 14 ब्रेंट्ट इस कैसे हैं जैसे मैं बताया सीटी और मारी तो मूंगी शेफ हैंजा गुर्णल ठीक है मॉनो क्लीनिक जाएगा और राइक नहीं कि इससे पारे से पहले पहले यह देख रहती है कि टाइप सब्सक्राइब अब जो युट्ट पराइट्र से एबी सी और अलफ़ेटर गामा इसकी विएफियों दिखा कि हमारे पास सेवन टाइट सेल हैं अब आपको पताएं पार्टिक्ल्स पार्टिकल्स एटम्स आयन मोलेकुल्स अब नमबर अटम्स आयन मोलेकुल्स के बेस्पे अमने युट् अब युट्स दो टाइप में डिवाट किसके वियाव पर नमबर अटम्स प्रेजेंट अगा इंसाइड युट्स अगा इसकी विएफियाव जिसके दो बार रिवाट कि रहा है पेला क्या है तो फिल्मिट्टिप एक और दूसरा क्या है सैंटर टाइप अब प्रमी टैड में क्या हुता है जो पृतिकल्स होते हैं वो खांगे सिर्ब कॉर्णर स्यूंगे दिए पांटिकल स्यूंगे तरह क्वाटिवह इसागे आप गिद्याट कॉर्ने विखिए और यहां पर क्या हुगा भी सिंटर बी और यहां पिलावा दूसरी जिना अटब अधिया कर पूर्णर प्लॅस साइड्स अदर साइड्स पूर एग्जांपल बादि सैंटर निय्क नम को सब्सक्ता है और और स शुदिंटर ऑफ कर आद्स पर अब है अब अब हैक प्रेजन फेल सेंटर एंड से रिख्टर दिकर यहां तीनों जोगाते हैं इसके लिए आपके हम इन इंटको इन टीनों डिवाइड कर रखा है प्रेजल सेंटर ठाइब इसको सिर्टे सकते हैं मैं अब एंड इसकेब प्रेंत ओर अब अब बोडी सेंटर क्या होता है बाई कि बोडी सेंटर टायर में क्या होगा जो एक होगे वह प्लस बोडी सेंटर पे होगा इसमें एक होगे यह प्लस बोडी सेंटर टीक है जैसे आप इस कमरे में दीजिए एक इसल में एक ही बोडी सेंटर होगा बोडी सेंटर को उसा होता है वह पाईट होता है जहां से जो जो जुश्याल की जितने भी कोर्न है उनका डिस्टेंस सेम रहता है जैसे हम युनिट सेम बनाते है युनिट सेम बनाया अब यह एक पॉइंट है यहां से यहां से सभी कोर्नाइज का डिस्टेंस है वह क्या होगा एकवल होगा माला इस कमरे में देख लीजिए कि जो तो यह बटेंट पर पर एक पउइंट ऐसा होगा जहां से जो कमरे के सारे और से का दिस्टेंस क्या होगा सेम होगा तो निटा अब दूसरा देखते हैं फेस सेंटर अब दूसरा एक इसमें ख्राइच अब फेसंटर आप रहाई में चुरुड तेका फोड़ा यह थे दूसरा अब तो सेंटर ओफ इज फेस का ओगे सेंटर ओफ इज फेस कि इसमें इटम्स का होगा पर पे प्लस सेंटर ओफ इज फेस ठीक है को अब तो अब बैठें है तो आप यह जैसे 123456 हमारे पास चार फेसे आप कमरे को देखिए ऊपर नीचे है है तो इन दिवार एक फेस वालू तो इसका इंटर में होगा तो इसमें और एजा कि इस होगा दो गौह रहा और अच एंटर ओफ न दूपोजिट फिस सैंटर उफ एनी टूपोजिट फिस एक वाला गौद पना में अब्वागा ही नियुक्त रॉपाइब पनाई कि अब यह वाला एक फेज ए इसके निची वाला यह फेज यह यह वाला इसे पीछे वाला जेश्ट साने वाला यह एफ चिक है अब यहाँ इसमें है कि हमारे पास 14 crystal lattice ही क्यों है कि जो हमारी जो unit cell है सब्सक्राइब बताई मैंने उसके पैरामेट्रिस के लोडिंग तो उन में आना यह एटम्स है वो हरे की इसल में नहीं है सब्सक्राइब है अजर हमारे पास 14 है ना उन देखते कैसे कोटीन है यह यह आपको बताना जरूरी है कि हमारे पास 14 तरह यह क्यों पोसिबल है जैसे कि मैं आपको बिन भी प्रताया था वही थी एटम्स किस बेस पर थी कि युद्ध युद्ध के परामिटर्स के कोड़ी का बारे पर सेवन तायप्स की थी कैसे रहाज किया थी तो उसके मुझा की शेप क्यादे है अब आप देखते हैं कि इसमें लाकिस वे कौन कौन सी युद्ध सब्सक्राइब कर दीजिए यह कि इसके डिसक्राइब कर रहे हैं कि तो आरे टायप में होगी उसके बाद आप कैसे आद रखेंगे कि बोडी सेंटर किसमें होगी एफ़ेंटर किसमें होगी इसके जात करेंगे एक नमर्या जाद कि 3-4 मांक प्राइब क्यूबिक में कितने होगे 3 होगी एक ट्रफ में 4 वार टिक ट्रफ में छाह बार तॉबिक की एसक नदिसमें साथ तरह चल है ठीक है और ठीक है बाकि अब कर दो भाई भाई तो यहां से आप काउंट कर लिजिए कि 14 14 ही काउंटिंग में एंगी साथ तक तो यह होगी 123456789 10 11 12 13 और मॉनोगर लिक लाश 14 ठीक है इसलिए हमारे पास 14 टाइप सब्लेटी सिक्ष्ट इस पोसिबल है यहां से और उसे दिए क्योब करेंगे क्लिया है ब्रत एंगे अब कर देख़ें और तो differently 1 बॉच्जु स्थ आप और तो महर तो प्रम स्थ रहें कि लेए नुबरों गेसे देख लिया कि अब इसके अचनी खर गाए कि आटम इसके हैं डेखते हैं पहले प्रिमिटीटीड टाइप में हर अब प्रेंटर टाइप अब प्रिमिंट टाइप में अब अबको पता ही आप प्रेजट होगे अब यहां पर आपको पता है कि यूट सेल के इंदर उस पॉर्णर है अब जो यह आठ पर है अब यूट सेल के इंदर अब यूट सेल कितना है वह इंदर है वह इंदर यूट सेल में उस एक इंदर यूट सेल के इंदर यूट सेल में जो ने आप सब्सक्राइब अब पहले इंको और जब लिए अधिक है फिर इंपर वर्टिक्ली मिला दूँ है यह होगा है उसके बाद 45 एंगल पे इसके 45 एंगल पे डॉट बनाएगे लैटी स्कॉइंट से हम ओल रहे है एंटों को रिप्जाइंट कर रहा है इसके 45 पे अधिक है इसके 45 पे अधिक है अब इनको हर्जोट लिए मिला दीजी अधिक है इसके वर्टिक्ली मिला दीजी अधिक है फिर लास्ट एक और सम डूए ऊठक लिए इसके 45 पे इसके 45 बारि इसके 45 पे इसके 45 पे सगेंग वाएगे इसके 45 पे तो यह फिर फोटी फाइव वारे से इनको बिला दो कि एगए कि अब यह क्या है एक पुर्ष लेटिस को दिखा रहा है अब एक यूनिट साथ को देखते हैं मालगेजिय में एक देख रहा हूं को दलता कि यह छोड़ियम करणा है एक यह चार जेंस अगे थी और चार पीस्से है उन से grammar यह मतलब इस पर्टिक्वल्टल उसे में इससे एकतना धार माने एकatan इस देखूं यह सिर्फ न कि इसका आ है इस जोफ बन भार माई एक एक ठीक है रा services को बाइ तो चाहर पीछे से ठीक है एवन टू त्री फॉर प्राशिक से में पीछे की मालब जो इस एटम है इसकी जो अग्जेसंट इसको टॉट कर रही है तो इसका जो शेयर होगा इस एटम का उस पर्टिकल यूइंट इसको कितना होगा तो टो टोटल कॉर्णल कितने हैं एटम को आटर पर टाप होगे उसका जो इना कर रही है इस विजए से जो ऑन आटम है उसका प्रवे टाइब अब देखते हैं बोड़ी सेंटर में अब देखते हैं बोड़ी सेंटर में बीची टाइब में अब यहां पर आपको पता है कि एटम्स का प्रेजेंट कोर्नर्स पे हैं और बोड़ी सेंटर पर कोर्नर प्लस को बॉड़ी सेंटर ठीक है पोना करता समझ देए एक यूट से बनाता हूं कि यह पॉत जोता ही में अब और यह पॉर्स पी है और एक सका मोली सेंटर में वहीं अदर से आतरों अधर को को रोले का चुछ थे मोगा तो तो आथे नियुक्ति क्तिछ तो अधर एक लेता हुग अधर हो एक है एक यह ना किसके अपने एक वर एक बोड़ेश एक बोड़ेश एक बोड़ेश टोटल रहुट इतने होगे टूग एक ट्रूट क्लियर गोड़ेश ट्रेश टाइप में अब एक टाइब में आपको पता है कि एक प्रेंट होगा प्रस सेंटर ओफ इस फेज एक फेज अब अब दिजा आप एक कमरे को ले लिए आपको टोटल चैनल वन टू फॉर फाय शिक्स चेंदिवारी हैं तो बदब छेंफेज हैं हर फेस के सेंटर पे ठीक है अगर और जो फेस पे जो एटम से उसका जो शेयर होगा एक पर्टिकल्ल यूट चैनल के लिए वह हाफ होगा ठीक है जैसे आप माली जो उपर पर चत को लेते हैं इस चत के कमरे की चत को देखिएगा और उसके सेंटर में एक एटम इमाजिन करिए ठीक है आधा वो इस हागते होगा एक पास शेयर होगे एक यहाप तो का पिर इपने होगे पूर प्टिकल्ल यूटे लिए आ आधा तो six into आधा कितना हुआ थी में टोटल टर एटब वितने वेend एके टेम हैं कि लिये परने टाइप कितने एहां बाई बिसी राम में कितने दो फेश एंग्रिक ने समझेगा इस Galaxy स्टी आती है ठीक है